स्वागत है आप सभी का मोटिवेशनल कहानियों में आज की कहानी का सीर्षक है बर्गत का पेड़ और कौवे एक बार एक छोटे से पेड़ पर बहुत सारे कौवे एक साथ रहते थे वे अपना जीवन बड़ी आराम से बसर कर रहते वे दिन में खाना तलासते और खाते और रात को आराम से मोज मस्ती करते और सो जाते उनका जीवन बड़ी आराम से कट रहा था इसका कारण उनका राजा था जो सबको संभाले हुए था दीरे दीरे कोवों की तादाद बढ़ने लगी अब वे पेड छोटा पढ़ने लग गया सभी बड़ी मुश्किल से उसमें समा पाते थे यह देख राजा ने सोचा क्यों ना नया बसेरा डूंडा जाए तो उसने सभी से मंतरना की और सबने रजा मंदी से यह कारे बार राजा को ही सौप दिया अब राजा पूरे दिन नये बसेरे की तलास में लगा रहता एक दिन उसे एक विशाल बरगत का पेड मिल गया वह एक हरावरा पेड था उसने उसे अपना नया बसेरा बनाने का फैसला किया कोई के राजा में सिष्टता थी सव वहां रहन बसेरा बनाने से पहले उसने सोचा कि बरगत के पेड की अनुमती ले लेता हूँ सव वह पेड के पास गया और जोर से बोला हे बरगत के पेड मैं कोई का राजा हूँ तुझे यह जानकर खुशी होगी कि हम तुमारे यहां हमारा राजमेल बनाने वाले हैं मैं जानता हूँ कि यह जानकर तुम्हें बहुत गरो मेशूस हो रहा होगा फिर भी मैंने सोचा कि तुमारे इजादित के बेगर तुमारे यहां रेन बसरा बनाना उचित नहीं है लेकिन बर्गत के पेड़ ने कोई जवाब नहीं दिया कोई के राजा ने दो तीन बार चिला चिला कर यही बात कही मगर बर्गत ने कोई जवाब नहीं दिया तब कोई ने उसे मौन स्विकृति मान ली कि भई कोई जवाब नहीं आ रहा है तो हाँ ही समझो बस सभी कोवे बर्गत के पेड़ पर रहने चले गए कुछ समय के बाद फिर कोवों के तादाद चार गुना हो गई अब फिर एक नए रेन बसेरे की जरूत पढ़ने लगी फिर तो उस बर्गत के पेड़ से भी जाने का समय आ गया कई जगे तपास करने के बाद एक जगे उनको मिल गई अब इस जगे को छोड़ने से पहले कोवे का राजा बर्गत के पेड़ के पास उसका धन्यवाद देने गया और बोला ये बर्गत के पेड़ तुमें अजान कर बहुत दुख होगा कि हमें तुमको छोड़का जाना पढ़ रहा है परन तु क्या करें हमारी भी मजबूरी है जगे अब छोटी पढ़ रही है हमें जाना ही होगा इस बार भी वह दो तीन बार चिल आया परन तु इस बार तो बर्गत का पेड़ बोल पढ़ा बोला अच्छा तो तुम काफी समय से मेरे पर रह रह थे मुझे तो तुमारे रहने का तुमारे जाने का पता ही नहीं चला इतना सुनते ही कोवे के राजा का सारा नसा जाता रहा उसके रहने और जाने तक का बर्गत के पेड़ को पता नहीं था इस कहानी से हमें बहुत अच्छी एक सीक मिलती है वह यह है कि परमात्मा तक आपके सुद्ध भाव ही पहुंसते हैं मगर हम भगवान के मंदिर में, मस्जित में जाते हैं और धेर सारा चड़ावा चलाते हैं और कुछ ना कुछ मांगते हैं जब परिणाम नहीं आते, तो उसे ही कोस्ते हैं हम हमेशा फरियात करते ही रहते हैं मगर परमात्मा कभी बोल भी दिये तो बरगत की पेड़ की तरह ही बोलेंगे कि मुझे उससे कोई फर्क नहीं पड़ता मैं तुमको तुमारे कर्मों से नहीं उसमें चीपे भाव से जानता हूँ हमारे भाव अगर खराब हैं तो हम कुछ भी कर ले हमारा कोई भी भला नहीं कर सकता और हमारा कुछ भी भला नहीं हो सकता इश्वर हमें हमारे भाव से जानता है ना कि हमारे कर्मों से धन्यवाद